हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग? आज हम इस वीडियो में हमारा इंग्लिश का चैप्टर 26 करेंगे जिसका नाम है Water in the Well। ये मैं आपको हिंदी में एक्सप्लेन करूंगा पूरा चैप्टर, इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक जरूर देखना, ओके। और ये जो वीडियो है इसका क्वेश्चन आंसर आपको हमारा जो पांचवी क्लास का प्लेलिस्ट है उसमें मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हो। जो प्लेलिस्ट है वो हमारे कमेंट सेक्शन, अगर वहां नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट मिलेगी पांचवी क्लास की, उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोस वहां से मिल जाएंगे, ओके। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिलते रहे, ओके। तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे हमारा चैप्टर का नाम क्या है, Water in the Well। देखो वाटर मतलब क्या होता है, पानी, वेल मतलब कुआं, मतलब कि कुएं के अंदर पानी। तो चलो देखते हैं इस चैप्टर में कुएं और पानी की क्या कहानी है, ओके। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहले देखो क्या है, सबसे पहले आपको what a farmer need most for his field is a good source of water. देखो फार्मर मतलब क्या होता है, किसान, फील्ड मतलब आप बोल सकते हो खेत, ठीक है, वाटर मतलब पानी, सोर्स मतलब आप बोल सकते हो जरिया। क्या बोल रहे हैं कि एक किसान को सबसे ज्यादा किस चीज की नीड, मतलब किस चीज की जरूरत रहती है, वो है उसके खेत के लिए एक अच्छा पानी का जरिया, मतलब कि एक ऐसा सोर्स जहां से उसे अच्छा पानी मिले, यही किसान की सबसे बड़ी जरूरत रहती है। Kasim had his eye on a well that was just outside the boundary of his field. क्या बोल रहे हैं यहाँ पे देखो, आ, देखो यहाँ पे बाउंड्री मतलब क्या आप बोल सकते हो, सीमा, ठीक है, और यहाँ पे देखो, आ, फील्ड मतलब खेत। क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि जो कासिम है ये किसान है, ठीक है। क्या बोले, इसकी नजर एक कुएं पर थी जो उसके खेत की बाउंड्री के बाहर था। कासिम कौन है, देखो ये जो आपको इंसान दिख रहा है ये, ये कासिम है, ठीक है। और देखो कासिम को अपने खेत के लिए पानी की जरूरत रहती थी, लेकिन एक कुआं था जो कासिम के खेत की बाउंड्री के बाहर था, मतलब वो उसका खुद का कुआं नहीं था, लेकिन कासिम की नजर उस पर थी। वो शायद उसे खरीदना चाहता था या उससे रेंट पे लेना चाहता था। देखते हैं क्या करेगा कासिम आगे चैप्टर में, हम देखते हैं, ओके। अब यहाँ पे क्या बोल रहे हैं देखो, but Ahmad the man who own the well was a crafty old man. क्या बोल रहे हैं देखो यहाँ पे, देखो वेल मतलब कुआं, क्राफ्टी मतलब आप क्या बोल सकते हो, शातिर, ओल्ड मैन मतलब बुढ़ा इंसान, बुढ़ा आदमी। तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, लेकिन अहमद ये वो इंसान था जो कुएं का मालिक था, ठीक है। और ये जो इंसान था अहमद, ये एक बूढ़ा शातिर इंसान था। यहाँ पे आप देख सकते हो, ये आपको दिख रहा है अहमद, ये इंसान है जो इस कुएं का मालिक है और ये बहुत ही ज्यादा शातिर बुढ़ा इंसान है, ठीक है। अभी देखो आगे क्या है, he wouldn't allow anyone to draw water from his well. क्या बोल रहे हैं कि वो किसी को भी अपने कुएं से पानी निकालने नहीं देता था, ठीक है। He told Kasim why do you come to me again and again to beg for access to my well. अब देखो ये देखो यहाँ पे क्या, अगेन एंड अगेन मतलब वापिस बार बार आप बोल सकते हो। बेग मतलब क्या? आप बोल सकते हो विनती करना, ओके। वेल मतलब कुआँ। तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, देखो ये जो कासिम था, जो सॉरी ये जो अहमद था, उसने कासिम से बोला कि तुम मेरे पास बार बार क्यों आते हो, आ, मेरे जो कुआँ है उसका एक्सेस लेने के लिए, मतलब उसे इस्तेमाल करने के लिए मेरे पास आके बार बार विनती क्यों करते हो। I feel sorry to turn down your request every time. और अहमद ने क्या बोला कासिम से कि मुझे बहुत बुरा लगता है जब भी मैं तुम्हारी जो रिक्वेस्ट है, जो तुम्हारी विनती है, इसको मैं ठुकरा देता हूँ, मैं तुम्हें ना बोल देता हूँ जब भी, तो मुझे बुरा लगता है, तुम क्यों बार बार मेरे पास आते हो। I I have a suggestion for you. अब देखो एक अहमद क्या बोल रहा है कासिम से कि तुम्हारे लिए मेरे पास एक सजेशन है, एक उपाय है। सजेशन मतलब क्या बोल सकते हो, एक उपाय। Collect some money and buy the whole well from me. Collect मतलब क्या, जमा करना, मनी मतलब पैसा, बाय मतलब खरीदना, वेल मतलब कुआँ, होल मतलब पूरा। तो देखो अब ये अहमद क्या बोल रहा है कासिम से कि तुम एक काम करो, पैसे जमा करो और पूरा कुआँ ही मुझसे खरीद लो, क्यों बार बार विनती करने आ रहे हो, अगर तुम पूरा कुआँ खरीद सकते हो, पैसा जमा करके मुझसे पूरा कुआँ खरीद लो। अब देखते हैं आगे क्या होगा। यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, Kasim thought over the suggestion and liked it. देखो यहाँ पे थॉट मतलब सोचना, सजेशन मतलब राय, लाइक मतलब पसंद। देखो क्या बोले, जो ये कासिम था इसने इस जो अहमद ने उसको राय दी थी, ये जो सजेशन दिया था उसके बारे में सोचा और उसे ये पसंद आया कि जब मैं पूरा कुआँ ही खरीद लूंगा तो मैं उसका मालिक रहूंगा, तो मैं जैसे चाहूँ वैसे पानी इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो इसके लिए कासिम को ये आइडिया अच्छा लगा, ये सजेशन अच्छा लगा। He knew Ahmed would ask for a lot of money, but he saw in his mind's eye channels of water running from the well through his field and made a decision. देखो यहाँ पे न्यू मतलब जानना, मनी मतलब पैसा, आस्क, आस्क मतलब आप बोल सकते हो पूछना, सॉ मतलब देखना, माइंड मतलब क्या दिमाग, आई मतलब आंख, चैनल मतलब क्या जो आप बोल सकते हो छोटी छोटी जो नाली रहती है जहां से पानी ये सब बहता है वो, ठीक है। वाटर मतलब पानी आपको मालूम है, फील्ड मतलब खेत, डिसीजन मतलब फैसला लेना, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या बोल रहे हैं कि कासिम को पता था कि अहमद बहुत ज्यादा पैसे मांगेगा इस कुएं के लिए, लेकिन उसने अपने दिमाग में एक बात सोची, उसने एक दृश्य देखा अपने दिमाग में कि पानी के जो नाले हैं वो उसके खेत में बहते हुए आ रहे हैं। तो ये उसने सोचकर एक डिसीजन लिया, एक फैसला लिया। क्या फैसला लिया? He took all his savings to Ahmed and bought the well. उसने क्या किया, उसकी जितनी भी सेविंग्स थी, जितनी भी बचत थी पैसों की, उसने सारे अपने पैसे लिए और अहमद से वो वेल को, कुएं को बॉट मतलब खरीद लिया, ठीक है। अब देखो आगे क्या है, the next day he went to the well happily and dug out channel.
देखो क्या बोले, नेक्स्ट डे मतलब अगले दिन, वेंट मतलब जाना, वेल मतलब कुआँ, हैप्पीली मतलब खुशी खुशी, डग मतलब खोदना, चैनल मतलब आप बोल सकते हो नाला, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोले कि अगले दिन जो कासिम था वो हँसी खुशी एकदम कुएँ के पास गया और वहाँ पे एक चैनल, एक नाला बनाने लगा पानी के लिए, ठीक है। But when he began to draw water there was a surprise in store for him. क्या बोल रहे हैं, लेकिन जब ये जो कासिम था, ये जब इसने एक नाला बनाना शुरू किया कुएँ से अपने खेत तक के लिए कि वो पानी अपने खेत तक लेके जा पाए, तो उसके लिए वहाँ पर एक सरप्राइज था, एक सरप्राइज पहले से वहाँ पे था। क्या सरप्राइज था देखते हैं, बुरा सरप्राइज था या अच्छा, देखते हैं क्या है। Suddenly Ahmed came forward and announced, what are you doing Qasim, how dare you to touch the water in my presence. देखो क्या बोल रहे हैं, सडनली मतलब अचानक, फॉरवर्ड मतलब अब केम फॉरवर्ड मतलब आगे आना, अनाउंस्ड मतलब क्या, कुछ बोलना, आप बोल सकते हो जोर से बोलना यहाँ पे मतलब है, ठीक है। डेयर मतलब आप बोल सकते हो हिम्मत, टच मतलब छूना, प्रेजेंस मतलब आप बोल सकते हो, आप हिंदी में क्या बोलोगे, उपस्थिति, या तो आप मौजूदगी बोल सकते हो, ओके। तो देखो जब उसके लिए क्या सरप्राइज था कि अचानक वहाँ पर अहमद आ गया, अहमद आ गया और उसने क्या बोला कि कासिम तुम ये क्या कर रहे हो, मेरे उपस्थिति में मतलब मेरे सामने तुम मेरा पानी टच भी कैसे कर सकते हो, मेरा पानी छू भी कैसे सकते हो। तो अहमद ऐसा क्यों बोल रहा है, कासिम ने तो कुआँ खरीद लिया है, वो ऐसा क्यों बोल रहा है कासिम को, जबकि कासिम ने पूरे पैसे दिए कुएँ के लिए कि वो कुआँ खरीद ले। तो देखते हैं ऐसा क्यों है, आगे देखते हैं। What do you mean, haven't you sold this well to me. देखो सोल्ड मतलब बेचना, वेल मतलब कुआँ। तो देखो जो कासिम बेचारा था तो अहमद को क्या बोल रहा है कि तुम्हारा क्या मतलब है, तुमने तो, तुमने अपना खेत मुझे बेच दिया था ना, जैसे सवाल करता है उससे। तब देखो अहमद आगे क्या बोलता है, आ I sold the well all right but not the water in the well. तो देखो ये अहमद क्या बोल रहा है, सोल्ड मतलब देखो बेचना, ऑल मत, आ, वेल मतलब कुआँ, वाटर मतलब पानी, वेल मतलब कुआँ। तो देखो अहमद क्या बोल रहा है, आ, मैंने तुम्हें अपना कुआँ बेचा था, अपना पानी थोड़ी तुम्हें बेचा है मैंने, मतलब कुएँ के अंदर जो पानी है वो मैंने नहीं बेचा है तुम्हें, सिर्फ मैंने कुआँ बेचा है। The water still belongs to me. तो देखो क्या बोल रहा है अहमद, जो कुएँ के अंदर पानी है वो अब भी मेरा है। You can't use it, और उसने क्या बोला कि तुम इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते हो पानी को। If you needed the water along with the well you should have said so. देखो अब अहमद क्या बोला, नीडेड मतलब जरूरत, वाटर मतलब पानी, सेड मतलब अब उसको बोलना, तो देखो कहना, तो देखो यहाँ पे अब देखो कासिम क्या, सॉरी अहमद क्या बोल रहा है कासिम से कि अगर तुम्हें कुएँ के साथ पानी भी चाहिए था तो तुम्हें बोलना चाहिए था मुझसे ये बात। I have a suggestion for you. Suggestion मतलब राय। अब देखो अहमद वापिस अब कासिम से बोल रहा है कि मेरे पास तुम्हारे लिए एक और राय है, pay for the water separately and use it. Pay मतलब क्या, अब उसको पैसा देना, ठीक है, किसी चीज के लिए, सेपरेटली मतलब अलग से, यूज मतलब इस्तेमाल करना। तो देखो वो जो राय थी अहमद के पास, जो सुझाव था, क्या सुझाव था देखो, उसने बोला कि तुम एक काम करो, पानी के लिए तुम मुझे अलग से पैसे दो और तुम पानी यूज करो। You can buy fresh water every day, I don't mind. और देखो फ्रेश मतलब क्या, ताज़ा, वाटर मतलब पानी, एवरी डे मतलब हर रोज। तो देखो यहाँ पे अब अहमद क्या बोल रहा है, तुम चाहो तो रोज मुझसे पानी खरीद सकते हो और मुझे कोई इससे प्रॉब्लम नहीं रहेगी, ठीक है। अब ऐसा अहमद बेचारे कासिम को बोल रहा है, मतलब कासिम इतने सारे पैसे देकर अपनी सारी जो भी बचत की थी पैसों की, सब उसे देकर उसका नुकसान हो रहा है, क्योंकि पानी तो इस्तेमाल कर ही नहीं पा रहा। कुएँ का क्या करेगा जब मेन उसे पानी ही नहीं मिल रहा है, उसने कुआँ पानी के लिए खरीदा था, ठीक है। तो देखते हैं आगे क्या होगा। अब, अब ये, अब देखो कासिम क्या बोल रहा है। अब कासिम देखो क्या है, कासिम का यहाँ पे, Qasim was shocked to hear Ahmed argument. देखो यहाँ पे शॉक्ड मतलब क्या है, आश्चर्यचकित हो जाना, हियर मतलब सुनना, आर्ग्यूमेंट मतलब आप क्या बोल सकते हो, बहस, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोले, कासिम एकदम आश्चर्यचकित हो गया, एकदम एकदम अचंभित हो गया अहमद की इस आर्ग्यूमेंट को सुनकर, इस बहस को सुनकर। It was so unfair, so unjust, he rushed to the Qazi and told him the whole story. Unfair मतलब क्या, मतलब आप बोल सकते हो गलत, अनजस्ट मतलब आप बोल सकते हो, अनजस्ट मतलब आ, जुल्म आप बोल सकते हो, ठीक है। रश मतलब भागते हुए जाना, आ, और स्टोरी मतलब कहानी। देखो क्या बोल रहे हैं कि वो इतना ज्यादा गलत था, इतना ज्यादा वो अनजस्ट था, मतलब इतनी ज्यादा वो गलत बात थी कि जो कासिम था वो भागते हुए काजी के पास गया और काजी को उसने पूरी कहानी बताई। काजी कौन, देखो बच्चों पहले के समय में काजी वो होते थे जो अगर किसी के बीच में झगड़ा हो गया हो, कुछ बात हो, आ, कुछ भी अगर मसला हुआ हो, झगड़ा हुआ हो, तो उसको वो लोग क्या करते थे, उसको सुलझाते थे, ठीक है। और काजी एक तरीके से जज रहते थे, उनकी बात माननी पड़ती थी वो लोग को जो भी अपना झगड़ा लेकर आते थे सुलझाने के लिए काजी के पास, ओके। अगर आप अगले पेज पे देखना चाहो, यहाँ पे आप देख सकते हो, ये है हमारे काजी, ओके, ये अंकल, ठीक है। चलो अभी देखते हैं। अब यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, the Qazi was a wise man. Wise मतलब क्या आप बोल सकते हो, समझदार। क्या बोले, जो काजी था वो एक बहुत ही समझदार इंसान थे। He told Qasim to bring Ahmad to his court so that he could hear both sides of the case. क्या बोल रहे हैं, ब्रिंग मतलब लाना, और यहाँ पे हियर मतलब सुनना, बोथ मतलब दोनों। देखो यहाँ पे क्या बोले कि जो काजी थे उन्होंने कासिम को बोला तुम एक काम करो, अहमद को मेरे कोर्ट में, मेरे जो भी मेरा कोर्ट है उसमें लेकर आओ और मैं दोनों जन की बातें सुनूँगा, दोनों साइड से क्या-क्या बातें हैं सामने रखी जाएँगी, मैं दोनों की बात सुनूँगा, उसके बाद मैं फैसला दूँगा। ठीक है, अब आगे क्या है, Ahmad was summoned to the court. देखो समन मतलब क्या होता है, मतलब कि कोर्ट से बुला, अगर कोर्ट से जो बुलावा देते हैं ना तो उसको समन बोलते हैं, अगर कोर्ट से किसी को बुलावा दिया जाता है। ओके, तो यहाँ पे क्या बोला है कि अहमद को कोर्ट द्वारा बुलावा दिया गया, समन किया गया। आगे क्या अभी, the Qazi heard his argument patiently. Patiently मतलब क्या, एकदम सब्र से। आर्ग्यूमेंट मतलब क्या बोल सकते हो, बहस। क्या बोल रहे हैं, जो काजी थे उन्होंने अहमद की जो भी बहस थी एकदम सब्र से, एकदम शांति से सुने। ठीक है, कि क्या वो बोल रहे हैं, क्या बहस कर रहे हैं। अब देखो आगे क्या है, हम्म, I see that you are right. तो देखो काजी ने क्या बोला अहमद को कि हाँ मैं देख रहा हूं कि तुम बिल्कुल सही बोल रहे हो। What you have sold is the well, the water is all yours, isn't that so. देखो काजी ने क्या बोला, आ, देखो सोल्ड मतलब बेचना, वेल मतलब कुआँ। तो देखो काजी भी अहमद जैसी ही बात कर रहे हैं। क्या बोल रहे हैं कि जो चीज तुमने बेचा है वो तो कुआँ है, पानी तो अब भी तुम्हारा है, यही बात है ना, ऐसा काजी उससे बोल रहे हैं अहमद से। लेकिन देखो बच्चों आगे थोड़ा ट्विस्ट है, आप देखते जाओ। Qasim's heart sank when he heard the Qazi's word. Sank मतलब क्या, एकदम उदास हो जाना, एकदम दुखी हो जाना। ठीक है, हार्ट सैंक मतलब एकदम उदास हो जाना, एकदम दुखी हो जाना। देखो यहाँ पे क्या बोले कि जो कासिम बेचारा था, जब उसने काजी को ये बातें बोलते हुए सुना तो एकदम उदास हो गया, एकदम दुख पहुँचा उसके दिल को, दिल को उसको ठेस पहुँची। Ahmad in his heart of hearts was overjoyed. Overjoyed मतलब क्या, बहुत ही ज्यादा खुश हो जाना। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, जब अहमद ने काजी की बात सुनी तो अपने दिल ही दिल में बहुत ही ज्यादा खुश हो गया। He had never thought the Qazi would side with him. Never मतलब कभी नहीं, थॉट मतलब सोचना। यहाँ पे देखो क्या बोल रहे हैं कि जो अहमद था उसने कभी ये नहीं सोचा था कि काजी उसकी साइड ले लेंगे, उसकी तरफ आ जाएँगे काजी। ठीक है, उसे क्या लगा कि कोर्ट में अब मैं जा रहा हूं, अब तो काजी कासिम के हक में ही फैसला देने वाले हैं, मैं तो नहीं बचूँगा। लेकिन उल्टा हो गया। तो आगे देखो क्या है, my lord I am so grateful you understand the fine points of this case, the water does indeed belong to me. Grateful मतलब क्या, आभारी, अंडरस्टैंड मतलब समझना, वाटर मतलब पानी, इंडीड मतलब बेशक। देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, अब देखो जो अहमद था उसने क्या बोला। अब अहमद बोल रहा है कि माय लॉर्ड, जज को बोल रहा है, काजी को बोल रहा है अहमद कि माय लॉर्ड, मैं बहुत ही ज़्यादा आभारी हूँ आपका कि आप मेरी बात समझे, आपने इस केस को समझा और आपने ये बात समझी कि ये जो वाटर है ये बेशक मेरा पानी, मेरा वाटर है, मेरा पानी है। In that case Ahmad, why are you keeping it in Qasim's well. अब देखो, अब काजी आ रहे हैं मेन पॉइंट पे। अब काजी क्या बोल रहे हैं कि अगर ऐसा है ये पानी आपका है अहमद, तो ये आप कासिम के कुएँ में क्यों रख रहे हो? You have no right to keep your belongings in his property. Right मतलब क्या? अधिकार, कीप मतलब रखना, प्रॉपर्टी मतलब क्या आप बोल सकते हो, प्रॉपर्टी मतलब संपत्ति। ओके, तो देखो काजी क्या बोल रहे हैं अभी आगे क्या बोल रहे हैं कि तुम्हें कोई भी अधिकार नहीं है कि तुम अपनी चीजें किसी और की प्रॉपर्टी में, किसी और की संपत्ति में रखो। You must remove them immediately. Remove मतलब निकालना, इमीडिएटली मतलब तुरंत। और काजी ने क्या बोला कि तुम्हें उस पानी को तुरंत निकाल लेना चाहिए, और else you can pay a daily rent to Qasim, then he will allow you to use his well. काजी ने क्या बोला, एक तो तरीका तुम अपना पानी तुरंत निकाल लो, या तो एक और तरीका है तुम कि तुम कासिम को डेली रेंट पे करो, भाड़ा दो अपने उस पानी को कासिम के कुएँ में रखने के लिए, तब कासिम तुम्हें अलाउ करेगा उस कुएँ को इस्तेमाल करने के लिए। ठीक है, तो देखो यहाँ पे काजी ने एकदम सही, एकदम शातिर फैसला सुनाया। अब देखो आगे क्या है, Ahmad was so confused that he did not know what to say. क्या बोल रहे हैं कि जो अहमद था वो इतना ज्यादा कंफ्यूज हो गया था कि अब वो उसको पता ही नहीं था कि वो क्या बोले। All the people present in the court began to laugh. People मतलब लोग, प्रेजेंट मतलब उपस्थित, लाफ मतलब हंसना। क्या बोले कि जो भी लोग कोर्ट में उस समय मौजूद थे सब लोग हंसने लगे। But Qasim was generous man. क्या बोल रहे हैं, जनरस मतलब ईमानदार आप बोल सकते हो, ठीक है। क्या बोल रहे हैं, लेकिन जो कासिम था वो एक ईमानदार इंसान था। He never, he never trouble, he never troubled Ahmad for the rent that was due from him. क्या बोल रहे हैं, नेवर मतलब कभी नहीं, ट्रबल मतलब परेशान करना, रेंट मतलब भाड़ा। देखो क्या यहाँ पे बोल रहे हैं कि कासिम ने कभी भी अहमद को भाड़े के लिए परेशान नहीं किया, कभी भी उससे भाड़ा मांगा नहीं, जो कि उसे देना था, क्योंकि कोर्ट में फैसला यही हुआ था ना। लेकिन कासिम ने ऐसा कभी नहीं किया क्योंकि वो एक ईमानदार इंसान था, ठीक है। तो देखो बच्चों, हमें यहाँ पे मालूम पड़ा है किस तरीके से अपने शातिर दिमाग की वजह से काजी ने कैसे कासिम के हक में फैसला सुनाया और अहमद को एक तरीके से सबक सिखाया कि वो आगे से गलती ना करे। ठीक है, तो यहाँ पे हमें ये सीख मिलती है कि अंत में हमेशा सच्चाई की जीत होती है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। और इसका देखो ये जो क्वेश्चन आंसर है ये सब मैंने दे दिया है, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा पांचवी क्लास की, वहां से आप देख सकते हो। ओके, तो मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। जो मैंने आपको पढ़ाया है आप अच्छे से पढ़ लो और रिवाइज कर लो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.